हेलो दोस्तों आज की वीडियो में आपको अपना चैरी टमैटो का प्लाइट दिखा रहो देख सकते हो कितना बड़ा हो रहा है मैंने यह दो प्लाइट लगा रहा है यहां पर और एक प्लाइट यहां पर लगा रहा है देख सकते हैं और काफे इच्छी ग्रोज चल रही है तो आप इंट्र फ्लावर इंग आने लग रगे हैं अगर आप चाहे तो अपने टेरिस गार्टन में लगा सकते हैं चेरी ट्र्माटो के पलांट को प्लांट आप दस कबरांट की लिए आप इसरे सrukने जाहा लेश्क में इसकों आपको कुल दिखा रहे हुआ यह देख सकते कितने इच्छे फ्लावर आ रहे हैं कितने सारे आरे हैं यहां नहीं को नहीस कि ठाए अपको थोड़ा गमला देखना इसके लिए जैसे मैंने डो बा इंटर 15 कि ए और मैंने कुसको कट्स तो शुद्स घंदर दश्रागे। चैरी टमाटो के जो टमाटर आते हैं वो गुच्छों में आते हैं और काफ़ी तेस वाद उसके टमाटर होते हैं अगर आप चाहे लगाना है तो जरूर लगा सकते हैं कोई इसकी ज्यादा केर नहीं होती इसके ओपर पानी का आपको स्प्रे भी करना पड़ता है अगर ठंड है तब नहीं करना अगर अगर दूपच्छी खासी निगली पड़ी है तो आप इसके बर पानी का स्प्रे कर दे उससे क्या होगा इस पर कीडे भी नहीं लगें देख सकते हैं थोड़े पत्ते इसके मुड़े-मुड़े से भी हैं थोड़े मेरी इसको कीडे लग देख सकते हैं कितनी अच्छी ग्रोध चल रही है इसकी कोई अभी से दिक्कत नहीं आ रही और अब तो इस फ्लावर इंग भी बहुत ही अच्छी कर रहे हैं मैं इसके इंदर हफ्ते में या दस दिन में एक बार लुकर्ट फर्टिलाइजर डालता हूं सब्जी को छिलकोगा मैं अपने सारे पोदों में वही डालता हूं तो उससे काफी इच्छी ग्रोध करते हैं देख सकते हैं यहां गुलाब का पोदा भी है इसके भी फ्लावर काफी अच्छी आ रहे हैं कितने बड़े फ्लावर आ रहे हैं मैं वही फर्टिलाइजर डालता हूं देख सकते हैं तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मैं तरह को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दो